भारत आज आजादी की पच्छत्तरवी वर्षगाट मना रहा है। इस मौके पर देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने नौवी बार लाल के लिए से रास्ट्रे ध्वज तिरंगा फहराया। पेम मोदी हर बार अपने दमदार भाशन के साथ-साथ अपने लिवास और साफे से भी देशवासियों का बिल जीतने की कोशिश करते हैं। और इस बार भी पेम मोदी ने तिरंगे वाला साफा बादा था। इनमें तीनों रंग सर्जे दिखाई दिये। पियम मोदी ने सफेद कुर्ता चूरीदार पैजामा और नीले रंग के जैकेट पहने थे इसके साथ ही तिरंगे वाली पगड़ी को टीम अप किया था साल 2014 से लेकर 2021 तक पियम मोदी की पगड़ी या साफा काफी चर्चा में रहा है आईए एक नज़र डालते हैं पियम मोदी के इन नौ सालों के अलग-अलग लुक पर साल 2021 यानी कोरोना के संकट काल के दोरान पियम मोदी ने स्वतंत्ता दिवस पर आठवी बार लाल किले से तिरंगा फहराया था तब पियम मोदी ने सफेड कुरता ग्रे स्काई ब्लू जैकेट और गले में लाल कड़ाई वाले स्टॉल के साथ गुलाबी और केसिरी रंग का साफा बांधा था साल 2020 जी हाँ साल 2020 में पियम मोदी ने स्वतंत्ता दिवस के मौके पर ग्रीम कलर के ट्रेडिशनल कुरते पर संतरी और पीले रंग की पगड़ी बांधी थी साल 2018 में पियम मोदी ने सफेद कुरता पाईजामा के साथ लाल बंधेज कुनारी वाला भगवा साफा बांध कर लाल की ले पर जंडा फैराया था इससे पहले साल 2017 में जब पियम मोदी ने चौथी बार लाल की ले से जंडा फैराया था तब उन्होंने हलके बादामी रंग के कुर्टे पर लाल और पीले रंग के च्रेक वाली पगड़ी पहनी थी। उस समय भी पीम मोदी के लुक की काफी प्रशंसा हुई थी। 2016 में स्वतंतरता दिवस के मौके पर भी पीम मोदी ने अपने शांदार लुक से देशवासियों का दिल जीत लिया था। इस बार उन्होंने हाफ स्लीव कॉटन कुर्टे के साथ सतरंगी पगड़ी बांधी थी जो उन पर काफी जच रही थी। वही साल 2015 की बात करें तो स्वतंतरता दिवस के मौके पर पीम ने लाल पीले और हरे रंग की चेक वाली पगड़ी पहनी थी। इस पगड़ी को उन्होंने हलकी ओरेंज शर्ट और बादामी रंग के जैकेत के साथ वियर किया था। वही प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी पहली बार पीम बनने के बार स्वतंतरता दिवस पर पताओर प्रधान मंत्री जब रास्ट्रिये ध्वज फैराया था। तब उन्होंने हाफ स्लीव शर्ट के साथ लाल और पीले रंग की पगड़ी बांधी थी। अभी के लिए बस इतना ही बने रही है न्यूस वर्ड इंडिया के साथ।